पिछले एपिसोड में उनमें देखा था कि शियाफान और ज़ूकी उस ट्रेजर वाली जगह पर आते होते हैं, जहां आने के बाद उन्हें वो ट्रेजर मिल भी जाता है, लेकिन उस ट्रेजर को हासिल करने के लिए वो दोनों आपस में लड़ना शुरू कर देते। जो भी यहाँ पर जीतेगा वो उस ट्रेजर को हासिल कर सकता है। साथ ही वहाँ पर एक नाइन हीवन बर्ड आ रही होती है, जो वहां पर आने के बाद उस मॉन्स्टर के साथ फाइट करना शुरू कर देती है। इन दोनों की फाइट भी काफी ज्यादा जबरदस्त चल रही थी, लेकिन इन सब के फाइट का फायदा उठाते हुए शियाफान को जो बंदर होता है वो उस ट्रेजर के आसपास जितना भी लिक्विड होता है उन सारे के सारे लिक्विड को पी जाता है, लेकिन इसे पीने की वजह से उसका क्या अंजाम होने वाला है ये अभी तक हमें नहीं बताया जाता है। जिसके बाद यहाँ से ये एपिसोड शुरू होता है। इस एपिसोड की शुरुआत में हम कई सारे सी मॉन्स्टर को देखते हैं जो जूनियर बाद सभी के ऊपर अटैक करने के लिए आ गए थे। वहां पर दस सारे सी मॉन्स्टर ने उन सभी के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया होता है, इसलिए वो मॉन्क और बाकी सारे लोग वहां पर मिलकर अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए सारे के सारे सी मॉन्स्टर को रोकने की कोशिश कर रहे होते हैं। लेकिन जब वो मॉन्स्टर वहां पर देखते कि वहां पर तो वो ट्रेजर एक्टिवेट हो चुका है, तो इसलिए वो सारे के सारे मॉन्स्टर वहां से भाग निकल गए। शायद वो वहां से उस ट्रेजर के पास जाने के लिए निकले होंगे, जिस वजह से मॉन्क को बाकी लोगों की वहां पर जान बच जाती है, वरना तो मॉन्स्टर ने यहाँ पर इनका खेल खत्म ही कर दिया था। फिर जैसे शियाफान के बंदर ने वो सारे पर सारे लिक्विड पी लिया होता है, नाइन हेवन बर्ड और मॉन्स्टर काफी ज्यादा गुस्सा हो चुके थे कि हमारी मेहनत तो ये उठा कर लेके चला गया, इसलिए वो दोनों वहां पर अपनी पावर एक्टिवेट करते हुए उसी बंदर की तरफ बढ़ना शुरू कर देते। आगे उसके ऊपर अटैक करते हुए उसकी जान ले सके, लेकिन जैसे वो उसके ऊपर अटैक करते इससे पहले शियाफान बाहर जाकर अपने बंदर को बचाने की कोशिश करता है। ये देखकर तो उन दोनों के दोनों मॉन्स्टर ने शियाफान के ही पीछा करना स्टार्ट कर दिया था। शियाफान जहां जहां जा रहा होता है वो दोनों मॉन्स्टर अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए उसी के पीछे लगे होते हैं। ये देखकर तो जूनियर और बाकी लोग हैरान हो चुके थे कि शियाफान ने तो अभी यहाँ पर बहुत ही बड़ी मुसीबत को अपने पीछे लगा लिया है, अभी यहाँ पर किस तरह से इन मॉन्स्टर से बच पाएगा इसके बारे में तो कोई भी नहीं बता सकता। तो वहीं शियाफान अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए नाइन ह्यूमन गॉड उस मॉन्स्टर के अटैक को रोकने की कोशिश कर रहा होता है ताकि वो वहां पर अपनी और अपने बंधन की जान बचा सके, लेकिन वो जितना भी अटैक करता वो मॉन्स्टर तो उसके सामने काफी ज्यादा पावरफुल दिखाई देते। नाइन ह्यूमन बर्ड तो शियाफान के पीछे पड़ रही होती है। वो जैसे खतरनाक अटैक करती शियाफान का बंदर वहां से नीचे गिरने वाला होता है, जिसके नीचे गिरने के साथ ही नाइन ह्यूमन बर्ड उसका खाना इसकी तरफ ही बढ़ जाती है। इसलिए शियाफान भी अपनी लकड़ी पर खड़ा होते हुए अपने बंदर को बचाने के लिए जाने लगता है। अब बिल्कुल सही टाइम पे उसने नाइन ह्यूमन बर्ड के ऊपर अटैक करके अपने बंदर को वहां पर बचा लिया था, वरना तो अभी उसका बंदर नाइन ह्यूमन बर्ड का खाना ही बन जाता। लेकिन इस चीज से नाइन ह्यूमन बर्ड और ज्यादा भड़क जाती है और उसने दोबारा से शियाफान का पीछा करना स्टार्ट कर दिया था और इस बार वो पहले से भी कहीं भी ना ज्यादा गुस्से में होती है। इस वजह से शियाफान को उस मॉन्स्टर से और नाइन ह्यूमन बर्ड से बचने में काफी ज्यादा परेशानी हो रही थी। और जैसे ही इस बार दोबारा से उसका बंदर छूट जाता है, वहां पर वो डिसेबल आ चुका था जो बीच में आते साथ ही शियाफान के बंदर को बचा लेता है, वरना तो यहाँ पर उसका बंदर मारा नहीं जाता। ये देखकर शियाफान की जान में जान आती कि चलो मेरे बंदर को तो यहाँ पर इससे बचा लिया, जिसके बाद वो काफी ज्यादा गुस्सा हो चुका था। वो वहां पर अपनी स्टिक को दोबारा से बाहर निकालते हुए उसकी पूरी पावर को एक्टिवेट करने लगता है और इस बार उसने वापस से अपने।
इवन पावर का एक्टिवेट करना स्टार्ट कर दिया था। वो जैसे उस पावर को एक्टिवेट करता है जमीन के अंदर से रेड कलर के नमकीन पत्थर बाहर निकल के आने लग देते जो चारों तरफ से नाइन ह्यूमन बर्ड को घेर लेते हैं। नाइन ह्यूमन बर्ड जैसे इसकी चपेट में आती है वहां पर उसे काफी ज्यादा चोट लग भी लग है, उसकी पूरी बॉडी एकदम ज्यादा से इंजर्ड हो रही होती है। लेकिन कभी वो शाओफान के बंदर को नहीं छोड़ना चाहती थी, इसलिए जैसे वो सेवन के पीछे जा रही होती है वहां पर वो लॉन्ग आ जाता है जिसने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए नाइन ह्यूमन बर्ड को रोकने की कोशिश की और अब यहाँ पर मॉन्ग का साथ देने के लिए ज़ूकी भी आ रही होती है जिसने अपने थंडर फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर लिया था। वो जैसे उस फॉर्मेशन को वहां पर एक्टिवेट करती है उसके फॉर्मेशन के अंदर से कई सारे डुप्लीकेट स्वॉर्ड बाहर निकलते रहे नाइन ह्यूमन बर्ड के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देती है। नाइन ह्यूमन बर्ड तो पहले से ही काफी ज्यादा इंजर्ड की, अब तो वो और ज्यादा घायल हो गई होती है। इसी मौके का फायदा उठाते हुए वो डिसाइपल शाओफान को उसका बंदा वापस कर देता है, उससे कहता है जल्दी से अपने बंदर को लेकर यहाँ से निकल जाओ वरना नाइन ह्यूमन बर्ड दोबारा से पीछे आ जाएगी तुम्हारे। और जब तक शाओफान वहां से जा रहा होता है वहां पर ज़ूकी ने वहां पर मिलकर नाइन ह्यूमन बर्ड को रोकने की कोशिश कर रहे होते हैं, जिसके बाद वहां पर जिमी भी अपनी एंट्री मार लेता है। उसने अपने स्वॉर्ड के अंदर से अपने ड्रैगन को बाहर निकाल लिया था और अब देखते ही देखते सारे के सारे वहां पर अपनी पावर को एक्टिवेट करते थे पूरी तरह से नाइन ह्यूमन बर्ड के पीछे ही पड़ जाते हैं, जिसमें से नाइन ह्यूमन बर्ड यहाँ पर बहुत ही ज्यादा कमजोर हो जाती है। ऐसा लग रहा था कि अब वो जाता है यहाँ पर मारी ही जाएगी, लेकिन जैसे वो अपना दम तोड़ने वाली होती है इससे पहले इसकी नजर दोबारा फिर शाओफान उसकी बंदर में पड़ जाती है, जिसमें से तो उसका खून वहां पर खो चुका था। इसके वो दोबारा से खड़ी होकर सारे के सारे लोगों को खाता वहां से दूर फेंक देती है और दोबारा से उसमें वहां पर शाओफान का और उसके बंदर का पीछा करना स्टार्ट कर दिया था। इस बार तो नाइन ह्यूमन बर्ड में शाओफान उसके बंदर को अपने पंजे ने कैद कर ही दिया होता है, लेकिन जैसे वो वहां से भागती इससे पहले वहां पर बियांग की आंट आ जाती है जो उस एगर के साथ में एक वहां पर फॉर्मेशन बनाती थी, जिस फॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए वो नाइन ह्यूमन बर्ड के ऊपर यह अटैक करना स्टार्ट कर देती है और इस फॉर्मेशन की वजह से नाइन ह्यूमन बर्ड तो वहां से हिल भी नहीं पा रही थी। बियाओ के आंट ने वहां पर भी और ज्यादा पावर को एक्टिवेट करना स्टार्ट कर दिया था। वो कैसे भी करके यहाँ पर नाइन ह्यूमन बर्ड को रोकना चाहती थी, जिसके बाद उन दोनों ने वहां पर अपने फॉर्मेशन के अंदर पूरी तरह से नाइन ह्यूमन बर्ड को घेर लिया होता है, जिस वजह से नाइन ह्यूमन बर्ड उस फॉर्मेशन के बाहर ही नहीं जा पा रही होती है। वो तो वहां पर भी और ज्यादा पावर को एक्टिवेट करना होता है ताकि वो उस फॉर्मेशन के अंदर ही नाइन ह्यूमन बर्ड को खत्म कर सके। जिसके बाद बियाओ की आंट और सैंडर ने मिलकर उस फॉर्मेशन को और ज्यादा पावरफुल बना दिया था, जहां अब वो नाइन ह्यूमन बर्ड जो होती तड़पने लग गई थी। ऐसा लग रहा था कि अब तो यहाँ पर कोई भी आकर नाइन ह्यूमन बर्ड को नहीं बचा सकता, उसका मरना यहाँ पर तय हो चुका है। जिसके बाद जमीन से कई सारे पिलर बाहर निकल कर वहां पर एक और फॉर्मेशन बनाने लगते ताकि कैसे भी करके वो नाइन ह्यूमन बर्ड को यहाँ से बाहर निकलने ही ना दे। उस पिलर के अंदर से कई सारी चेन बाहर निकलने लगती है जो पूरी तरह से नाइन ह्यूमन बर्ड को वहां पर जकड़ लेती है और इस वजह से अब नाइन ह्यूमन बर्ड के पास कोई भी चांस नहीं था कि वो इस चेन को तोड़ने के साथ साथ फॉर्मेशन को भी तोड़ कर यहाँ से बाहर निकल सके, इसलिए वो पूरी तरह से वहां पर कैद हो चुकी थी। लेकिन वो भी कैदी वहां पर हीवन बर्ड उसने वहां पर फिर से अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए उस चेन को भी वहां पर तोड़ लिया होता है, जो देखकर सभी घबरा चुके थे कि इसने तो यहाँ पर बियाओ की नागा और साइडर की फॉर्मेशन को भी खत्म कर दिया और यहाँ पर इसे कौन ही रोक सकता है। लेकिन तब वहां पर एंट्री होती है गोस्ट किंग की। उसका एक ही हृदय वहां पर इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि जो फॉर्मेशन नाइन ह्यूमन बर्ड ने आकर तोड़ दिया था वो वहां पर पहले से भी चार गुना ज्यादा मजबूत हो जाता है और अब यहाँ पर नाइन ह्यूमन बर्ड पूरी तरह से कैद हो चुकी होती है। गोस्ट किंग को देखकर यहाँ पर शियाफान ने हैरान रहता है कि आखिर ये यहाँ पर क्या करने के लिए आ गया। मुझे तो लगा था कि इस के अंदर ही बैठ कर मेरे आने का इंतजार करेगा कि मैं ट्रेजर लेकर आता भी या फिर नहीं, लेकिन यहाँ पर तो देखो ये खुद ही आ चुका है।
लगता है कि उसे ठीक तरह से मुझ पर भरोसा नहीं है। जिसके बाद गोस्ट किंग वहां पर अपने पॉट को बाहर निकाल के वह नॉन ह्यूमन बर्ड को पूरी तरह से खत्म कर देता है। उसका साला साला स्पिरिचुअल ऑरा उस पॉट के अंदर ही भरना शुरू कर देता है ताकि वो आगे चलकर उस हेवनली बर्ड की पावर का इस्तेमाल कर सके। और नॉन ह्यूमन बर्ड के वहां पर गायब होने के बाद वो सारे के सारे लोग वो फॉर्मेशन को वहां पर खत्म कर देते हैं, क्योंकि अब उस फॉर्मेशन की यहाँ पर कोई भी जरूरत नहीं होने वाली थी। जिसके बाद शाओफान का बंदा सबसे पहले गोस्ट किंग के पास जाने लगता है, जिसकी ये शाओफान को भी वहां पर गोस्ट किंग के पास जाना पड़ता है। और एक तरफ पूरे के पूरे ईविल्स खड़े होते तो दूसरी तरफ पूरे के पूरे ह्यूमंस खड़े होते। वहां पर आने के बाद शाओफान से गोस्ट किंग कह रहा था, देखो यहाँ पर चार ह्यूमंस खड़े हैं, मैं जानता हूँ कि इनसे तुम्हारा क्या रिश्ता था, लेकिन तब भी मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कि हमें यहाँ पर इन चारों का क्या करना चाहिए। तुम जो कहोगे मैं इनके साथ वो करने के लिए तैयार हूँ, मुझे बस तुम्हारे मुंह से सुनना है कि तुम इनका क्या करना चाहते हो। जो सुनकर बेचारा शाओफान एकदम ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है कि वो किस तरह से जवाब दे, वो अपने दोस्तों की तरफ से जवाब दे या फिर गोस्ट किंग की तरफ से जवाब दे, लेकिन वो क्या जवाब देगा वो सीन दिखाने से पहले ये सीन यहाँ पर कट हो जाता है। दूसरी तरफ हम फॉर्चून टेलर जुई और उस वाइल्ड डॉग को देखते हैं कि तीनों आगे बढ़ते हुए काफी ज्यादा थक चुके थे, इसलिए वो तीनों एक जगह पर आराम करने के लिए बैठ जाते हैं। तब वहां पर फॉर्चून टेलर जो होता है उस वाइल्ड डॉग से पूछना होता है, वाइल्ड डॉग क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछ सकता हूँ, तुम मुझे बता सकते हो कि तुम हमारा पीछा क्यों कर रहे हो? जो सुनकर तो वाइल्ड डॉग के पास भी कोई जवाब नहीं होता, वो उनसे कह रहा होता है मैं खुद भी नहीं जानता कि मैं तुम्हारा पीछा कर रहा हूँ या फिर मैं अपने इसे अलग रास्ते पे चल रहा हूँ, क्योंकि मेरा सफर तो पूरी तरह से खत्म हो चुका है, ना मेरा घर रहा ना मेरा सेट, तो मैं आखिर जाऊँ कहाँ ये मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा। और वहां पर अपनी पूरी कहानी बताना शुरू कर देता है कि बचपन से उससे किस तरह से ट्रीट किया गया है। वो सारे लोगों को बताता है कि मेरी शक्ल काफी अजीब थी, इसके सारे के सारे लोगों ने मेरा मजाक उड़ाना स्टार्ट कर दिया, पूरे टाउन ने मुझे मॉन्स्टर कहकर बुलाने थे, इसी वजह से उन लोगों ने नया नाम भी वाइल्ड डॉग रख दिया जो कि बहुत ही घटिया नाम है। बाद में नया ब्लड रिफाइनिंग हॉल सेट ने चला दिया, वहां जाने के बाद मैंने अपनी ट्रेनिंग की ताकि खुद को पावरफुल बना सकूं। ब्लड रिफाइनिंग हॉल ही उसके बाद से मेरा घर बन चुका था। ये सुन तो फॉर्चून टेलर उससे कह रहा होता है जब तुम्हारा ब्लड रिफाइनिंग हॉल ही घर था तो तुम वहां पर वापस क्यों नहीं चले जाते, तुम यहाँ पर क्यों भटक रहे हो? सो वाइल्ड डॉग कह रहा होता है आपके कहने से पहले मैं वहां पर चला दिया होता, मैं जरूर वहां पर जाना चाहता हूँ, लेकिन मैं जाऊंगा तो जाऊंगा कहाँ, ये उससे तो पूरी तरह से शाओफान ने बर्बाद कर दिया, मेरा पूरा का पूरा साइट खत्म हो चुका है बस उस शाओफान की वजह से। मेरे सेट के जितने भी लोग थे उन सभी में शाओफान के सामने घुटने टेक दिए उसके डर के मारे। मुझे बस एक मौका मिल जाए मैं शाओफान से तो अपना बदला लेकर ही रहूंगा, उसने मेरी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी है। दूसरी तरफ हम शाओफान को देखते हैं जो अभी भी एकदम ज्यादा कंफ्यूज होता है कि वो गोस्ट किंग को क्या ही जवाब देगा। वही जवाब तो नहीं दे सकता था कि जाओ और मेरे सारे के सारे दोस्तों को खत्म कर दो, क्योंकि आज भी वो सभी को अपना दोस्त मानता ही है, इसलिए वो काफी ज्यादा परेशान होता है कि वो वहां पर क्या जवाब दे। लेकिन फिर भी उसके मुंह से एक परफेक्ट जवाब निकल ही जाता है। वो गोस्ट किंग से कहता है, गोस्ट किंग जब आप यहाँ पर खुद आ चुके हैं तो जो फैसला आपका होगा मैं उसे अपने सर आंखों पर रखूंगा। जब गोस्ट किंग सामने हो तो उनके सामने मैं क्या ही मुंह चला सकता हूँ, मेरी कोई औकात नहीं कि मैं आपके फैसले में दखल अंदाजी करूँ, इसलिए आप जो चाहते हैं वो यहाँ पर होगा। शाओफान ने तो पूरा मामला ही गोस्ट किंग के सर के ऊपर डाल दिया, जिस वजह से उसकी जान यहाँ पर छूट जाती है। अब गोस्ट किंग जो भी फैसला ले उसके दोस्त उसे तो नहीं कहेंगे कुछ कि उसने ही गोस्ट किंग को उकसाया था उनकी जान लेने के लिए। लेकिन घोस्ट किंग ठहरा चालू आदमी, वो वहां पर कह देता है मैंने जो चीज कह दी बस वही होगी, मुझे तुम्हारे मुंह से जवाब सुनना है तो सुनना है, बताओ मुझे कि तुम्हारा क्या फैसला है। ये सुनकर जिन्यू और बाकी लोग वहां पर कहने लगते हैं क्या फैसला होगा शियाफान का, मुझे पता है कि वो हमसे फाइट ही करना चाहेगा, तो यहाँ पर हम भी फाइट करने के लिए तैयार हैं। आज ही देख लेते थी किसके अंदर कितना है दम। जिनके इतना कहते ही वहां पर तो बिजली ना गिरने लग गई थी, जिसके बाद वहां पर भी आओ के आंडा वो एल्डर भी फाइट करने के लिए तैयार होने लगते हैं। ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर जबरदस्त फाइट होने वाली है, लेकिन तब वहां पर घोस्ट किंग जिन्यू से कह रहा था तुम जिन्यू ही हो ना, मैंने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुनकर रखा है कि तुम शियाफान के बचपन के दोस्त हो, शियाफान का इस दुनिया में तुम्हारे अलावा कोई भी नहीं था। वो शियाफान से पूछ रहा होता है जब उसने यहाँ पर फाइट करने का डिसाइड कर ही लिया तो बताओ तुम भी यहाँ पर उससे फाइट करना चाहोगे। लेकिन तब वहां पर शियाफान बात को घुमाते हुए कहता है हम यहाँ पर ट्रेजर ही लेने आए थे ना, तो शायद हमें वो ट्रेजर मिल चुका है, तो अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। इन लोगों के साथ मुंह लगाकर वैसे भी हमारा कोई फायदा नहीं होने वाला है। जो सुनकर तो घोस्ट किंग को अंदर ही अंदर बहुत ही ज्यादा गुस्सा भी आ रहा होता है कि यहाँ पर शियाफान तो उसकी बातों को टाल रहा है। लेकिन तब भी वहां पर शियाफान से कह देता है अगर तुम यही कह रहे हो तो ठीक है, मैं यहाँ से जाता हूँ, मुझे अभी और भी कई सारे काम
है, लेकिन मैं यहाँ पर इन चारों की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर छोड़ते हुए जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे यहाँ पर निराश नहीं करोगे। और इतना कहने के बाद वो वहां से चला जाता है। बियाओ के आंट शियाफान के पास आकर उससे कुछ कहना चाह रही होती है, लेकिन उसके अंदर हिम्मत नहीं होती कि वो शियाफान को कुछ कह सके, इसलिए वो भी वहां पर उस एल्डर के साथ और घोस्ट किंग के साथ वहां से जाने का ही डिसाइड करती है। जिसके बाद वो तीनों वहां से चले जाते हैं। जिनके जाने के बाद जिनी और बाकी लोग वहां पर शियाफान
से कह रहे हैं आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुम इस घोस्ट किंग का साथ क्यों दे रहे हो, तुम तो हमारे साथ थे ना, क्या तुम वो सारी चीजें भूल गए जब दस साल पहले तुम हमारे साथ हुआ करते थे तो हम कितने अच्छे दोस्त थे। इन ईविल्स ने ह्यूमन के साथ कितना बुरा किया वो सब चीजें तुम्हें याद नहीं है क्या? लेकिन शियाफान वहां पर कह रहा होता है मेरा नाम शियाफान नहीं बल्कि घोस्ट ली है और इस बात को तुम्हें अपने जहन में डाल लेनी चाहिए, आगे से मुझे बल्कि मुझे घोस्ट ली कहकर बुलाना। जिसके बाद वो वहां पर जिनियो बाकी उसे कह रहा होता है आखिर मैं तुम्हारे पास वापस क्यों आऊं, क्या वजह हो सकती है मेरी कि मैं तुम्हारे पास वापस जाऊंगा। तुम इंसानों ने अपने ही जैसे दूसरे इंसानों को इतना बुरा ट्रीट किया जिसकी कोई हद नहीं है। जब इंसान के अंदर ही ईविल ठहरता है तो मैं ईविल का साथ क्यों ना दूं, मैंने ये रास्ता चुन लिया है इसलिए अब कोई भी मुझे यहाँ पर इस रास्ते से हटा नहीं सकता। और यहाँ पर सीधे सीधे बियाओ की ही बात कर रहा होता है क्योंकि ह्यूमन नहीं बियाओ की जान ली थी, इसी वजह से वो काफी ज्यादा नफरत करता है ह्यूमन से। जिंगू दोबारा से शियाफान के पास जा रहा होता है ताकि वो उसे फिर से समझा सके कि शियाफान तुम गलत कर रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। कि वो जो मॉन्क होता है वहां पर जिन्यू को रोकते हुए कहता है रुक जाओ, इन दस सालों के अंदर शियाफान पूरी तरह से ईविल ख्यालों से पॉजेस हो चुका है, इसे बाहर निकालना इतना आसान काम नहीं होगा। जिसके बाद वो मॉन्क वहां पर शियाफान से कह रहा होता है हम जानते हैं कि तुम कितने अच्छे इंसान हुआ करते थे यहाँ पर, लेकिन अब तुमने जो रास्ता चुन लिया है हमारा कोई हक नहीं कि हम तुम्हें उस रास्ते से हटाने की कोशिश करें। हमारी दस साल पहले अच्छी दोस्ती हुआ करती थी जिस दोस्ती को हम हमेशा से याद रखेंगे, लेकिन शायद अब टाइम आ चुका है हम दोनों को यहाँ पर गुड बाय कहने का। तुमने जो ईविल रास्ता चुना है तुम उसी रास्ते से आगे बढ़ सकते हो और जो रास्ता हमने चुना है हम उसी रास्ते से आगे बढ़ते हुए जाएंगे। ये सुनकर शियाफान वहां से आगे बढ़ना शुरू कर देता है, लेकिन जैसे वो आगे बढ़ रहा होता है वहां पर वो डिसाइपल आ जाते हैं जो शियाफान से कह रहा था रुक जाओ शियाफान, मुझे एक छोटा सा काम करना है, क्या मैं तुम्हारे बंदर के सर पे सहला सकता हूँ, क्योंकि मैंने उसकी यहाँ पर जान बचाई थी ना, तुम इसे इतना तो करने दे ही सकते हो। इसलिए शियाफान उसे अपने बंदर को सहलाने के लिए दे देता है। लेकिन जैसे वो डिसाइपल उसे सहला रहा होता है वो उससे पूछता है क्या तुम मुझे जानते हो, दस साल पहले हम कितने अच्छे से खेला करते थे ना, क्या तुम अब मुझे भूल गए? लेकिन उस बंदर को तो कुछ भी याद नहीं रहता। जैसे शियाफान भी वहां पर उससे कह देता है कि जैसे मैं सारी चीजें भूल चुका हूँ वैसे मेरा बंदर भी सारी चीजें भूल चुका है और अब वो दोबारा कभी भी उन चीजों को याद नहीं कर पाएगा। शायद यही हम सबकी किस्मत में लिखा हुआ था और किस्मत को कोई भी नहीं बदल सकता। तुम सब मेरे अच्छे दोस्त हुआ करते थे और मैं तुम लोगों की दोस्ती कभी नहीं भुला सकता। जिन लोगों ने मेरे साथ अच्छा किया वो मुझे हमेशा याद रखते हैं और मैं भी उन्हें हमेशा याद रखता हूँ, चाहे वो सही रास्ते पे हो या फिर गलत रास्ते पे। अब जो डिसाइपल होता है वहां पर शियाफान को एक छोटी सी बुक निकाल कर देता है, लेकिन जैसे शियाफान उस बुक को देखता है वो एकदम ज्यादा हैरान रह जाता है। हमें अभी तो नहीं बताया जाता कि उस बुक के अंदर क्या था जिसे देखकर शियाफान इतना ज्यादा हैरान हो गया, लेकिन वहां पर वो डिसाइपल शियाफान से कह रहा होता है रख लो रख लो इसे अपने पास, काम आएगी आगे चलकर तुम्हारे, किसी को मत बताना कि ये बुक मैंने तुम्हें दी है। और इतना कहकर वो भी वहां पर हंस रहा होता है। इसलिए शियाफान उस बुक को लेकर वहां से आगे बढ़ना शुरू कर देता है, जो देखकर तो सारे के सारे लोग हैरान थे कि आखिर इसने इस शियाफान को दिया क्या जिस वजह से ये भी इतना खुश है और शियाफान भी इतना हैरान था। लेकिन जब वो सारे आगे निकल जाते तब भी जूकी जो होती है शियाफान को देख ही रही होती है और जब तक शियाफान उसकी नजर से ओझल नहीं हो जाता तब तक कि वो वहां से नहीं जाते। लेकिन जैसे वो जाती है शियाफान भी दूर खड़े होकर उसे बस देखे ही जा रहा था, जिसके बाद वो वहां पर उस किताब को अपने पास रखते हुए अपने बंदर के साथ वहां से खुद भी आगे बढ़ना शुरू कर देता है ताकि वो भी वहां से अपना आगे का सफर शुरू कर सके। जो सीन दिखाते ही ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। Thanks.